Hello everyone and welcome again to sci-co. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे प्रक्षेप्य गति यानी कि projectile motion. ये जो टॉपिक वेक्टर और स्केलर क्वांटिटी वाले चैप्टर का ही है। मैंने इसे वहाँ पे इसलिए नहीं करवाया क्योंकि मुझे इसे समझाने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए था, क्योंकि ये टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से न्यूमेरिकल बनते हैं, एक से दो न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में हम इसको डिस्कस करेंगे projectile motion को बहुत अच्छे से, डिटेल से, बेसिक से एडवांस बताऊंगा मैं आपको, और न्यूमेरिकल सॉल्व करके भी बताऊँगा। ठीक है, तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर एंड तक देखना है। ठीक, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं projectile motion होता क्या है, यानी प्रक्षेप्य गति क्या होता है। ओके, तो देखिए, जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को, जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र, ग्रेविटी, पृथ्वी के ग्रेविटी में, हम ग्रेविटी पढ़ के आ चुके हैं ग्रेविटेशन वाले चैप्टर में। ओके, तो जब भी, भी हम किसी वस्तु को पृथ्वी की सतह से पृथ्वी के ग्रेविटी क्षेत्र में, ठीक है, जो पृथ्वी का ग्रेविटी वाला जितना एरिया है उसके अंदर फेंकते हैं, तो जाहिर सी बात है वो पृथ्वी अपनी तरफ खींच लेगी, है ना। तो उसके वजह से जो उसकी गति है वो कैसी हो जाती है, कर्व हो जाती है, ऐसे वक्र बन जाता है। तो इसी को बोलते हैं प्रक्षेप्य गति या फिर projectile motion. तो इसको देखिए अच्छे से बताता हूँ मैं आपको। देखिए डेफिनेशन, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, जब हम किसी पिंड को यानी जब किसी ऑब्जेक्ट को पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र यानी कि ग्रेविटी में किसी प्रारंभिक वेग यानी कि इनिशियल वेलोसिटी से ऊपर की ओर क्षैतिज दिशा में फेंकते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपको एक चीज़ नोट करना है कि जब भी हम किसी चीज़ को ऊपर फेंकेंगे तो 90 पे नहीं फेंकना चाहिए। अगर 90 पे फेंकेंगे तो उसमें ये projectile motion होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा, आप खुद सोचिए, आप पत्थर फेंकिए 90 डिग्री पे, ठीक है, अगर आप पत्थर फेंकोगे 90 डिग्री पे तो वो आपके सिर पे आके गिरेगा, ठीक है। तो बिल्कुल 90 डिग्री पे नहीं फेंकना है, ठीक है। 90 डिग्री के अतिरिक्त किसी और एंगल पे हम फेंक सकते हैं। 90 डिग्री और एक और 0 डिग्री, 0 डिग्री और 90 डिग्री पे नहीं फेंकेंगे, उसके अतिरिक्त जितने भी डिग्री पे हम फेंकेंगे तो वो projectile motion करेगा, ठीक है। तो जब किसी पिंड को पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र में किसी प्रारंभिक वेग यानी इनिशियल वेलोसिटी से ऊपर की ओर क्षैतिज दिशा में, क्षैतिज दिशा यानी कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फेंकेंगे, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फेंकेंगे, तब क्या होगा, तब यह पिंड गुरुत्व त्वरण के ग्रेविटी एक्सेलरेशन लगेगा उसके ऊपर, क्योंकि पृथ्वी अपनी तरफ खींचेगी उस वस्तु को, तो, तो ग्रेविटी एक्सेलरेशन के कारण वो क्या हो जाएगा, ऊर्ध्वाधर तल, ऊर्ध्वाधर तल यानी ये वर्टिकल प्लेन है जो में एक वक्राकार पथ में गति करता है। देखिए अब समझाता हूँ मैं आपको चित्र के माध्यम से। यहाँ पे है ओ पॉइंट, ठीक है, यहाँ से मैंने किसी वस्तु को या फिर किसी वस्तु को मान के चलिए पत्थर को फेंका और वो 90 पे नहीं फेंका और ना ही मैंने 0 पे फेंका, इन दोनों को छोड़ के किसी दूसरे एंगल पे फेंका, तो क्या होगा, कुछ दूरी तो तय करेगा, ऐसे फेंका, ठीक। उसके बाद क्या होगा, पृथ्वी अपनी ग्रेविटी लगाएगी उसके ऊपर और अपनी तरफ खींचेगी, और अपनी तरफ जब खींचेगी तो उसमें क्या आ जाएगा, ग्रेविटी एक्सेलरेशन आ जाएगा, तो उसके बाद ही अपनी तरफ खींच लेगी। तो जो इसका जो पथ होगा, जो इसका जो ट्रेजेक्टरी होगा वो इस टाइप का होगा, ठीक है, मतलब पहले ऊपर गया फिर नीचे आ गया, ठीक। तो इस ये जो बना है आर्क बन गया, ये जो आर्क बन गया इसी को बोलते हैं, इसी को बोलते हैं प्रक्षेप्य गति, ठीक है।
आपको यहाँ पे सिर्फ एक चीज नोट करना है, इसकी डेफिनेशन से सिर्फ एक लाइन आपको याद करना है। वो लाइन क्या है? वो लाइन ये है, the trajectory of projectile is parabolic, यानी कि प्रक्षेप का पथ परवलयकार होता है। परवलयकार, ये जो बन रहा है ना आर्क, इसको बोल रहे हैं परवलय, ठीक है, पैराबोलिक। ये कैसा है? पैराबोलिक आकृति है, यानी परवलयकार आकृति है। तो प्रक्षेप की गति कैसी होती है? परवलयकार होती है। The trajectory of projectile is parabolic, बस इतना याद रखना है आपको, ये लाइन याद रखना है इसके डेफिनेशन से, the trajectory of projectile is parabolic. Okay, अब मैं आपको वेक्टर और स्केलर क्वांटिटी में एक चीज़ बताना भूल गया था, वैसे वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको यहाँ पे याद करवा देता हूँ क्योंकि उसे डिराइव करना तो इसमें पॉसिबल नहीं है। देखिए एक वेक्टर ए है, ठीक है, एक वेक्टर ए है, वेक्टर ए को मैं तोड़ सकता हूँ दो कंपोनेंट में, दो घटक में, ठीक है। एक टूटेगा ये वर्टिकल कंपोनेंट में और एक टूटेगा ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, यानी एक टूटेगा ऊर्ध्वाधर घटक में और एक टूटेगा क्षैतिज घटक में। तो मैं एक वेक्टर को, एक सदिश को दो घटकों में तोड़ सकता हूँ, ठीक है। अब आपको यहाँ पे एक चीज़ याद रखना है कि जो ऊर्ध्वाधर वाला होगा, ठीक है, जो वर्टिकल वाला होगा वो टूटेगा साइन थीटा में, साइन थीटा में, और जो क्षैतिज वाला है, क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल वाला है जो, वो कैसे टूटेगा? वो टूटेगा आपका कॉस थीटा में, कॉस थीटा में, ठीक है। कॉस थीटा में कौन सा टूटेगा? क्षैतिज वाला यानी कि हॉरिजॉन्टल वाला। और साइन थीटा में कौन सा टूटेगा? जो ये वर्टिकल वाला यानी कि ऊर्ध्वाधर वाला है, ठीक है। तो जैसे मैंने ए को तोड़ना है तो ए साइन थीटा ये कैसे टूटेगा? वर्टिकल टूटेगा। और ए कॉस थीटा ये कैसे टूटेगा? हॉरिजॉन्टल टूटेगा, ठीक है। बस इतने याद रखना है, इसी चीज़ का मैं यूज लूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए आगे कि माना किसी पिंड को बिंदु ओ से थीटा कोण बनाते हुए फेंका जाता है, ठीक है। देखिए चित्र में ये है ओ पॉइंट, ओ पॉइंट है, यहाँ से हम थीटा एंगल पे किसी वस्तु को फेंकते हैं ऊपर की साइड, ठीक है। तब देखिए क्या होगा बनाते हुए, और इनिशियल वेलोसिटी भी देना पड़ेगा उसे, यू से फेंकते, इनिशियल वेलोसिटी क्या लिया मैंने, यू, उन दोनों के बीच का एंगल क्या है, थीटा, फेंका जाता है। तब यह पिंड एक वक्राकार पथ, वक्राकार पथ यानी कि पैराबोलिक ट्रेजेक्ट्री पर गति करता है, ठीक है, और पुनः क्षैतिज तल से बिंदु ए पर टकराता है। देखिए यहां से हमने फेंका, इनिशियल वेलोसिटी क्या दिया हमने इसको, यू दिया, ठीक है, और किस एंगल पे फेंका, थीटा एंगल पे फेंका, ठीक है, थीटा एंगल पे फेंका, तो कुछ दूरी के बाद ये आके यहाँ पे गिर जाएगा। और ये कौन सा मोशन कर रहा है, projectile motion करते हुए इसका जो ये ट्रेजेक्ट्री है यानी कि पथ है ये कैसा है, परवलयकार है, और ये कहाँ पे गिरा, ए पे गिरा, ठीक है, यहाँ पे ए पे गिर गया, ठीक, ओके। अब आगे देखिए ए पे गिर जाता है, ठीक है। पी क्यू पिंड की महत्तम ऊंचाई है और ओ ए पिंड द्वारा चली गई क्षैतिज दूरी है। देखिए पी क्यू और पी ए, ये है पी, पी क्या हो गया, हाईएस्ट पॉइंट, हाईएस्ट पॉइंट जहाँ पे, हाईएस्ट पॉइंट जहाँ से वो नीचे गिरना शुरू कर देगा, मतलब यहाँ से फेंका हमने एक हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगा, उसके बाद नीचे गिरने लग जाएगा, तो पी हाईएस्ट पॉइंट है। तो यहाँ से पी क्यू निकालेंगे, तो पी क्यू क्या है, मैक्सिमम ऊंचाई है, हाईएस्ट हाइट है इसकी, ठीक है, मैक्सिमम ऊंचाई हो गई है। और यहाँ गिरा था ए पॉइंट पे, तो ओ ए क्या हो गया, इसके द्वारा चली गई दूरी हो गई, कैसी दूरी होगी, हॉरिजॉन्टल दूरी हो गई, ठीक है, ठीक है, क्षैतिज दूरी हो गई ओ ए, ठीक है, ये पता चल गया आपको। अब देखिए जो यू है, U क्या है, हम इनिशियल वेलोसिटी है यू, और यू क्या होता है, कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर है कि स्केलर है, तो वेक्टर है, ठीक है। पहले हम डिस्कस कर चुके हैं कि यू क्या होता है, यानी कि जो वेलोसिटी होता है, वेग होता है, वो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी। तो इसको मैं दो कंपोनेंट में तोड़ सकता हूँ, ठीक है, एक वर्टिकल कंपोनेंट में और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में, ठीक है। क्षैतिज घटक और ऊर्ध्वाधर घटक में तोड़ देते हैं इसको। एक टूटेगा यू कॉस थीटा और एक टूटेगा u sine theta. U sine theta कौन सा होगा, वर्टिकल वाला, ठीक है, ऐसे खड़े में जो होगा ऊर्ध्वाधर। और यू कॉस थीटा कैसे होगा, क्षैतिज में, ये हॉरिजॉन्टल वाला, ठीक है। तो इसको जब मैंने दो घटकों में तोड़ा तो एक टूटा साइन थीटा, ये वाला साइन थीटा हो गया जो वर्टिकल होता है, और ये वाला होता है कॉस थीटा, तो यू कॉस थीटा ये हो गया, यू साइन थीटा ये हो गया, ठीक है। अभी बस आपको इतना मालूम होना चाहिए। अब आगे देखते हैं। तो ये तो इसकी डेफिनेशन थी, ठीक है। अभी इसका हम यूज़ लेंगे जब इसके फॉर्मूले बनाएंगे बहुत सारे, ठीक है। तो अब देखिए, अगर आपसे पूछा जाए प्रक्षेप गति का उदाहरण, projectile motion का उदाहरण क्या है, तो इसके बहुत सारे उदाहरण हैं। जैसे हम क्षैतिज से किसी कोण पर किसी चीज़ को भी फेंकेंगे, किसी, कोई पत्थर फेंकेंगे या कुछ भी फेंकेंगे, तो कैसा प्रक्षेप गति यानी projectile motion का उदाहरण है, ठीक है। हवाई जहाज से गिरते हुए किसी बम की गति, हवाई जहाज अगर कोई बम गिराएगा तो वो भी ऐसे गिरेगा, ठीक है, पैराबोलिक उसका पथ होगा, तो ये भी कैसा हो गया, projectile motion हो गया। भाला फेंकते हैं यानी जैवलिन थ्रो, जैवलिन थ्रो ऐसे फेंकते हैं, देखिए भाला ऐसे जाके ऐसे गिरता है, तो ये भी क्या हो गया, projectile motion हो गया, यानी कि प्रक्षेप गति हो गया। चक्का फेंक यानी कि डिस्कस थ्रो, डिस्कस थ्रो भी ऐसे जाता है, ठीक है, ये भी कैसा हो गया, ये भी किसका एग्जाम्पल हो गया, projectile motion का, ठीक है। अब आगे देखिए, अब यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। पहला चीज़ है यहाँ पे प्रक्षेप का उड्डयन काल, उड्डयन काल यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है, प्रोजेक्टाइल का टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है, देखिए यहाँ से आप फॉर्मूले बनते रहेंगे एक एक करके, आपको समझना है सब, ठीक। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ उड्डयन काल यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट होता क्या है। देखिए चित्र में दिखाता हूँ मैं आपको दोबारा, यह है चित्र, आप देखिए हमने ओ से किसी वस्तु को फेंका, ठीक है, तो वो एक मैक्सिमम हाइट पे गया पी पे, ठीक है, उसके बाद ये गिरने लग गया, ठीक है। तो जो ओ से ए तक पहुंचने में उसे जितना भी टाइम लगा उसी को बोलते हैं उसका उड्डयन काल या फिर टाइम ऑफ फ्लाइट, यानी जितने टाइम पे वो उड़ता रहा, सिंपली बात, जब तक वो ज़मीन पे नहीं गिरा उड़ता रहा जब तक, उसको बोला हमने उड्डयन काल या फिर टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है। तो देखिए यही लिखा है यहाँ पे, प्रक्षेप को क्षैतिज तल से फेंके जाने के पश्चात पुनः क्षैतिज तल पर वापस आने में जो समय लगता है उसे बोलते हैं उसका उड्डयन काल बोलते हैं, यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट बोलते हैं, ठीक है। डेफिनेशन नहीं पूछा जाएगा आपसे, आपसे इसका फॉर्मूला पूछा जाएगा और न्यूमेरिकल पूछा जाएगा। देखिए माना ओ से प्रक्षेप को उच्चतम बिंदु P तक पहुंचाने में टी सेकंड लगा, ठीक है, ये यहाँ था ओ बिंदु ये था, ठीक है, ओ से यहाँ तक पहुंचाने जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है यहाँ तक पहुंचाने में इसको कितना लगा, टी। अब ये वापस नीचे गिरेगा तो तभी भी कितना टाइम लगेगा, टी लगेगा, मतलब टी तक यहाँ तक जाने में टी लगेगा और, और वहाँ से नीचे गिरने में भी उसे टी लगेगा, ठीक है।
तो टी टी टाइम लगा। और बिंदु ओ से पी तक की गति के लिए देखिए हम न्यूटन के इक्वेशन का इस्तेमाल करेंगे। देखिए गति का समीकरण लगाएंगे फर्स्ट वाला, यानी कि v is equal to U plus A T, U plus A T होता है, यही वाला इक्वेशन लगाया हमने यहाँ पे। ए की जगह पे मैं g रख सकता हूँ क्योंकि दोनों एक्सेलरेशन है, रख सकता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे g प्लस होगा कि माइनस होगा, प्लस होगा कि माइनस होगा। देखिए हम किसी चीज़ को जब ऊपर की साइड फेंकते हैं तो g कैसे लगता है, उल्टी डायरेक्शन में लगता है, है ना। जी उसको अपनी तरफ खींच रहा होता है और हम उसको ऊपर फेंक रहे होते हैं, तो यहाँ पे जी कैसे लग रहा है, उल्टी डायरेक्शन में लग रहा है, तो इसलिए हम जी की वैल्यू क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे, ठीक है। तो v is equal to U plus A T में t के जगह हम रख देंगे माइनस जी, तो ये बन जाएगा आपका v is equal to U plus U minus G T, ये बन गया, ठीक। अब देखिए इसमें सारी वैल्यू रख देते हैं। V, v देखिए हम कहाँ तक का निकाल रहे हैं, पहले ये देखिए ये O पॉइंट है, मैक्सिमम हाइट तक निकाल रहे हैं, यहाँ तक P तक। तो देखिए जब हम शुरू में फेंकेंगे तो किसी वेलोसिटी के साथ फेंकेंगे, लेकिन जब वो मैक्सिमम हाइट तक पहुंचेगा तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, हो जाएगी ना जीरो। फिर उसके बाद वो गिरने लग जाएगा। तो यहाँ पे v क्या हो जाएगा, v क्या था, फाइनल वेलोसिटी, ये क्या हो जाएगा जीरो, और u क्या हो जाएगा हमारा, u हो जाएगा हमारा u sin थीटा। हमने ऊपर की साइड फेंका तो ऊपर वाला लेंगे हम कंपोनेंट, यानी कि u sin थीटा लिया हमने, ठीक है। U की जगह हमने क्या ले लिया, u sin थीटा, और gt ऐसे रखा, ठीक। gt को मैं इधर ले जाऊंगा तो gt is equal to u sin theta, ठीक है। आप देखिए आगे, अब मैं यहाँ से t निकालना है मेरे को, t, तो g को मैं नीचे भेज दूंगा तो ये बन जाएगा, तो ये क्या बन गया हमारा t is equal to u sin theta, u sin theta upon g, ठीक है। ये हो गया, कहाँ की गति होगी, O से लेके P तक, मैक्सिमम हाइट तक। लेकिन ये पूरा टाइम ऑफ फ्लाइट तो है नहीं, ये तो अभी आधा ही हुआ इसका, अभी यहाँ P से A तक भी तो आएगा वो, ठीक है। तो जितना टाइम यहाँ से वहाँ तक जाने में लगा उतना ही टाइम उसे वो P से लेके A तक आने में भी लगेगा, ठीक है। तो क्या कर देंगे हम, इसका डबल कर देते हैं, ठीक है। तो T का हम क्या कर देंगे, डबल कर देंगे। तो T का जब डबल करेंगे, देखिए T बराबर क्या था, u sin theta upon g था, ठीक है। अगर इसका डबल करेंगे तो ये डबल हो गया, ठीक है। तो जो पूरा उड्डयन काल आया हमारा, जो टाइम ऑफ फ्लाइट आया, वो क्या है हमारा, t is equal to two u sine theta upon g. ये आपको याद रखना है। ये किसका हो गया, टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला, ठीक है। इसमें आपको मैंने कुछ भी नहीं रटाया, बस हमने इक्वेशन लगाया, ठीक है, गति का पहला समीकरण लगाया और उससे हमारा ये फॉर्मूला बन गया, ठीक है। तो t is equal to two u sine theta, two u sine theta upon g. अभी न्यूमेरिकल भी करेंगे इसके ऊपर, ठीक है, तब आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, ओके। अब आगे देखिए, आगे है हमारा मैक्सिमम हाइट। मैक्सिमम हाइट के लिए भी फॉर्मूला निकालेंगे अभी। देखिए महत्तम ऊंचाई, कितनी ऊंचाई तक कोई ऑब्जेक्ट जाएगा उसका फॉर्मूला देखिए कैसे निकालेंगे। माना प्रक्षेप की महत्तम हाइट एच है, एच है, ठीक है, मान लिया एच है, मतलब कि वो पी क्या था, P और Q, P और Q के बीच की दूरी क्या मान लिया हमने, H मान लिया, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे निकालेंगे, हम क्या करेंगे, गति का तीसरा समीकरण लगाएंगे। तीसरा समीकरण क्या था, v square is equal to U square, ठीक है, प्लस टू ए एस। तीसरा समीकरण लगाया मैंने, v square is equal to U square plus two A S, ठीक है। ए की जगह मैं फिर क्या रख दूंगा, जी, और जी फिर से क्या लगेगा, उल्टी डायरेक्शन में लगेगा, इसलिए माइनस हो जाएगा, हो जाएगा v square is equal to U square minus two G, A की जगह क्या आ जाएगा, जी और एच, और एस की जगह क्या आ जाएगा, एच। एस क्या था, डिस्प्लेसमेंट होता है ना, तो डिस्प्लेसमेंट क्या लिया हमने, एच लिया, ठीक है, तो एच हो गया। ये क्वेश्चन हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो देखिए वी क्या होगा, जीरो। देखिए कहाँ तक की दूरी निकाल रहे हैं, पहले ये देखिए, अब पता चलेगा। मैक्सिमम हाइट कहाँ थी, यहाँ पी बिंदु पे, ये निकाल रहे हैं हमने, इसको एच मान लिया, ठीक है। इसे हमने यहाँ से फेंका था यू से, यू इनिशियल वेलोसिटी यू से फेंका था, यहाँ पे पी पे पहुंचा, ठीक है, और यहाँ से यहाँ क्यू, इसके बीच की दूरी हमने एच मान लिया है, ठीक है। अब देखिए जब वो पी पे पहुंचेगा तो इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो होगी, क्योंकि इसके बाद तो ये गिरने लग जाएगा, मैक्सिमम हाइट तक जाके उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, यानी फाइनल वेलोसिटी v बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस इक्वेशन में हम सारी वैल्यू रखते हैं, v की जगह जीरो रख दिया, जीरो क्यों रखा पता चल गया। U की जगह क्या रखेंगे, u sin theta, ठीक है, इसका स्क्वायर कर देंगे, और टू जी एच, एच की जगह हमने कैपिटल एच माना था तो कैपिटल एच रख दिया हमने, ठीक है। इसको आगे सॉल्व करते हैं, जीरो को जीरो रहेगा, ठीक है, इसको स्क्वायर करेंगे तो u square sine square theta minus two G H, इसको उधर ले जाएंगे तो ये प्लस हो जाएगा, यानी कि two G H is equal to U square sine square theta. हमें निकालना है एच की वैल्यू, तो टू जी को इसके नीचे भेज देंगे तो ये आ जाएगा h is equal to U square sine square theta upon two G, h is equal to U square sine square theta upon two G. ये क्या हो गया, मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला हो गया, ठीक है, प्रोजेक्टाइल के मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला ये हो गया। इसमें भी आपको मैंने कुछ भी रटने के लिए नहीं बोला, बस हमने क्या लगाया, थर्ड इक्वेशन लगा दिया हमने, गति का तीसरा समीकरण लगाया। ओके, अब आगे देखते हैं। अब आगे देखिए, आगे क्षैतिज परास यानी कि रेंज, ठीक है, हॉरिजॉन्टल रेंज देखेंगे, इसका फॉर्मूला कैसे बनेगा देखिए। प्रक्षेप द्वारा चली गई कुल दूरी, अच्छा रेंज होता क्या है देखिए, ये था ओ पॉइंट जहाँ से हम फेंकेंगे, तो ये जो पहले मैक्स पे जाएगा पी, फिर आके गिरेगा ए पे, ठीक है। तो जो ओ से लेके ए तक की जो दूरी है, जो हॉरिजॉन्टल दूरी है ये वाली ओ से लेके ए तक, यानी ओ ए, इसी को बोलते हैं हम रेंज, ठीक है। तो प्रक्षेप द्वारा चली गई कुल दूरी को क्षैतिज परास कहते हैं, यानी हॉरिजॉन्टल रेंज कहते हैं, क्योंकि क्षैतिज दिशा में कोई त्वरण नहीं होता। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ओ से लेके ए तक की दूरी, इसमें कोई एक्सेलरेशन लग रहा है? ऐसे में कोई एक्सेलरेशन लगेगा? नहीं लगेगा। एक्सेलरेशन कैसे लगता है? ऐसे वर्टिकली लगता है ना एक्सेलरेशन, हॉरिजॉन्टल में कोई एक्सेलरेशन नहीं लगेगा, तो इसमें कोई एक्सेलरेशन नहीं लगेगा, कोई भी त्वरण नहीं लगता, ठीक है। अतः क्षैतिज वेग नियत रहता है, ये क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें जी तो लग ही नहीं रहा है। जी तो लगेगा, कैसे लगेगा, जब किसी चीज़ को हम ऊपर फेंकेंगे उस पर लगेगा ना, तो हम तो दूरी निकाल रहे हैं कि कितनी दूरी कवर किया उसने, यानी ओ है, तो इसमें जी का कोई भी रोल नहीं है, ठीक। क्षैतिज परास के लिए फॉर्मूला निकालते हैं। क्षैतिज परास का फॉर्मूला देखिए कैसे निकलेगा। अच्छा, मैं आपसे अगर पूछूं कि दूरी बताओ और मैं आपको स्पीड और समय दे दूंगा तो आप निकाल दोगे? कैसे निकालोगे? आपको पता है कि चाल बराबर कितना होता है, दूरी बटे समय होता है। ये फॉर्मूला आपको पता होगा बचपन से, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, यानी speed is equal to distance by time होता है। ठीक, स्पीड क्या है यहाँ पे, यू कॉस थीटा। देखिए यू कॉस थीटा क्यों लिया अब मैंने, क्योंकि मैं ये वाला उठा रहा हूँ। देखिए ये, ये तो साइन थीटा था ऊपर वाला जो वर्टिकल था, और ये जो पड़ी हुई लाइन है ये कौन सी है, यू कॉस थीटा है। तो मैं, मुझे तो यही चाहिए ना, ओ ए चाहिए। तो वेलोसिटी कौन सा लूँगा मैं, ओ ए वाला लूँगा, यानी हॉरिजेंटल वाला लूँगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ लिया यू कॉस थीटा, ठीक है। और समय क्या होगा, समय हमने अभी निकाला था, क्या होता है, two U sine theta upon G, ठीक है। तो इससे हमें क्या मिल जाएगी, दूरी मिल जाएगी, यानी रेंज मिल जाएगा। कुछ नहीं किया इसमें, देखिए यही लगा है, S is equal to D by T, ये होता है, ठीक है। अब अगर मुझे दूरी निकालना है तो इसको मैं यहाँ भेज दूंगा, यानी कि डी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एस इंटू टी, ठीक है, यानी स्पीड इंटू टाइम। स्पीड क्या है यहाँ पे, यू कॉस थीटा, और टाइम क्या है हमारा जो उड्डयन काल है उसका, वो क्या है, two U sine theta upon G, ठीक है। तो इसे इसको आगे सॉल्व करेंगे, यू और यू क्या हो जाएगा, यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। कॉस थीटा और साइन थीटा ये हो जाएगा two sine theta cos theta. अब जो मैथ वाले होंगे उनको एक फॉर्मूला पता होगा, two sine theta, two sine theta into cos theta into cos theta equal to होता है साइन टू थीटा, ठीक है। ये साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है, यानी साइन टू थीटा बराबर होता है two sine theta cos theta. तो इतने की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन टू थीटा लिख सकता हूँ, ठीक है। इतने की जगह क्या लिख सकता हूँ, साइन टू थीटा लिख सकता हूँ। तो ये रेंज का फॉर्मूला क्या बन गया हमारे पास, R is equal to U square sine two theta upon G, ठीक है। तो ये हो गया रेंज का फॉर्मूला। रेंज का फॉर्मूला हमने कैसे निकाला, S is equal to D by T से निकाला, ठीक है, ओके। ये रेंज का हो गया। अब आगे देखते हैं, अब एंगल, अब एंगल का फॉर्मूला निकालते हैं। अधिकतम क्षैतिज परास के लिए प्रक्षेप्य कोण, प्रोजेक्टाइल एंगल, प्रोजेक्टाइल एंगल यानी कि थीटा निकालते हैं। थीटा निकालने के लिए अगर आपको बोले तो कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, देखो माना प्रक्षेप कोण थीटा है तथा प्रक्षेप वेग यानी कि वेलोसिटी क्या है, यू है, ठीक। आर हमने क्या पढ़ा, R is equal to U square sine two theta upon G, ये पढ़ा हमने, ठीक है। सारे फॉर्मूले आपको कहीं पे नोट कर लेना है और उसको रोज रिवाइज करना है, तभी याद होंगे ये, ठीक है। या फिर आपको डिराइव करने आने चाहिए। अब एग्जाम में इतना टाइम तो मिलेगा नहीं आपको कि डिराइव कर रहे हो वहाँ पे इक्वेशन लगा के, इससे अच्छा आपको याद ही कर लेना है, ठीक है। तो आर का अधिकतम मान होने के लिए देखिए, आर का अधिकतम मान होने के लिए हम क्या करेंगे, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। देखिए आर यानी रेंज, दूरी, दूरी सबसे ज़्यादा कब होगी, जब हम उसे किस एंगल पे फेंकेंगे, ये है, ठीक है। तो देखिए sine two, sine two theta is equal to one, sine two theta बराबर वन लेना पड़ेगा हमें, और वन कितना होता है, साइन नाइन्टी पे होता है, साइन नाइन्टी बराबर वन होता है, तो वन की जगह मैंने क्या लिख दिया, साइन नाइन्टी, ठीक है। साइन से साइन कट गया तो ये क्या बच गया, टू थीटा बराबर कितना हो गया, नाइन्टी, टू थीटा बराबर नाइन्टी, दो से इसको काटेंगे कितनी बार में जाएगा, पैंतालीस, तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा, पैंतालीस, यानी थीटा बराबर क्या हो गया, पैंतालीस। तो अगर मुझे कि किसी वस्तु को ज़्यादा दूरी तय करवानी है, यानी मैक्सिमम दूरी तय करवानी है, उसका जो रेंज है वो मैक्स करना है, तो उसे मुझे किस एंगल पे फेंकना पड़ेगा, पैंतालीस डिग्री पे। तो जो हमारे नीरज चोपड़ा है उन्होंने भी पैंतालीस डिग्री पे अपने भाला को फेंका होगा, तब वो मैक्सिमम उसने दूरी कवर की होगी, ठीक है। तो अगर कोई जैवलिन थ्रो पैंतालीस डिग्री पे अगर वो भाला फेंकेगा तो वो मैक्स दूरी तय करेगा, ठीक है।
तो जैवलिन थ्रो करने वाले को तो ये वाली शिक्षा जरूर दी जाती होगी, ठीक। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि अगर हम 45 डिग्री पर किसी चीज़ को फेंकेंगे तो मैक्सिमम दूरी तय करेगी, ठीक है, ओके। मैक्स बराबर देखिए क्या होगा, देखिए अब थीटा की वैल्यू हमें पता चल गई 45 है, तो आर, आर क्या था, U square sine two theta upon G था, ये था, ठीक है। अब देखिए यहाँ थीटा की जगह क्या रखूंगा मैं, 45, अभी तो पता चला कि 45 पे होता है मैक्स, 45 रखूंगा तो 45 दूना कितना हो जाएगा, ये 90, और साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है 1, तो इस पूरे की जगह कितना हो जाएगा 1, तो यू स्क्वायर 1 बाय जी, तो आर मैक्स की वैल्यू क्या होती है, यू स्क्वायर बाय जी। ये हो गया आर मैक्स की वैल्यू, ये हो गया आर मैक्स का फॉर्मूला, ठीक है, ये, ये नीचे लिखा हुआ है, ठीक है। अब आगे देखिए, अतः यदि प्रक्षेप को क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर फेंका जाए तो वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तय करेगी, ठीक है, बता दिया, ओके। तो ये सारे हो गए फॉर्मूले। अब इन सब का यूज लेते हैं हम न्यूमेरिकल में, ठीक है। अगर आप न्यूमेरिकल कर जाओगे तो इसका मतलब आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो एक न्यूमेरिकल मैं करवा रहा हूँ और एक आपको खुद से करना है। देखिए, क्रिकेट की एक गेंद को 15 मीटर सेकंड के वेग से फेंका गया, वेलोसिटी कितना है, इनिशियल वेलोसिटी 15 मीटर पर सेकंड, ठीक। क्षैतिज दिशा में फेंका गया और ये क्षैतिज से कितना कोण बना रहा है, 30 डिग्री, यानी थीटा बराबर कितना हो गया, 30 डिग्री हो गया, ठीक, कोण पर फेंकी जाती है। और जी की वैल्यू उसने बोला कि 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लो, ठीक है। तो हमें क्या क्या बताना है, देखिए हमें बताना है गेंद कितने समय तक हवा में रही, यानी कि उसका टाइम ऑफ फ्लाइट बताना है, उड्डयन काल बताना है उसका पहला चीज़। दूसरा हमें बताना है गेंद द्वारा महत्तम ऊंचाई यानी एच बताना है, ठीक है, मैक्सिमम हाइट बताना है। तीसरी चीज़ हमें बताना है गेंद का क्षैतिज परास यानी कि रेंज बताना है, आर बताना है, ठीक है। तो तीनों फॉर्मूले बता रखे हैं मैंने आपको, तीनों लगाते हैं। देखिए इसमें सबसे पहले आपको क्या करना होता है कि एक्सट्रैक्ट करना होता है डेटा को। हमें यू इनिशियल वेलोसिटी यानी कि 15 मीटर पर सेकंड, हमें दे रखा है थीटा बराबर 30 डिग्री और जी बराबर 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक। हमें पहले बोला उसने कि उड्डयन काल निकालो यानी time of flight. Time of flight का फॉर्मूला क्या था, T is equal to two U sine theta upon G. Value इसमें पुट कर देते हैं, आंसर आ जाएगा। 2 की जगह 2, यू की जगह 15, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी 15 है, और थीटा की जगह 30 रखेंगे, साइन 30, और साइन 30 की वैल्यू कितनी होती है 1/2, ठीक है, 1/2, इस 2 से ये 2 कट जाएगा, ठीक है, तो 15/10 बचेगा ऊपर, ठीक है, 15/10, ये कितना आ जाएगा आपका one point one point five, one point five क्या आएगा ये सेकंड में, 1.5 सेकंड। अच्छा, आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि जब भी आप physics का कोई भी न्यूमेरिकल करोगे तो उसमें जितने भी यूनिट होगा उसको सबको एसआई में लेना है। जैसे लंबाई का क्या होता है, मीटर होता है, टाइम का क्या होता है, सेकंड होता है, तो इसी में लेना है, ना कि किलोमीटर या फिर मिनट में लेना है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आ गया, 1.5 सेकंड में आया, ठीक है, एसआई में आया, ठीक। तो पहले का ये आंसर हो गया। दूसरा हमसे पूछा था कि मैक्सिमम हाइट बताओ। मैक्सिमम, मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या पढ़ा हमने, U square sine square theta upon two G. सारी वैल्यू रखते हैं, 15 का स्क्वायर करेंगे तो 225, ठीक है, और, अ, 30 रखेंगे यहाँ पे तो one by two, one by two का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा वन बाई फोर, ठीक है, यानी 225 इंटू वन बाई फोर और टू जी दस रख देंगे यहाँ पे, ठीक है। इसको सॉल्व कर करते हैं, ये चार नीचे आ जाएगा और दस दूनी बीस हो जाएगा, यानी दो सौ पच्चीस बटे बीस इंटू चार हो जाएगा, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा अस्सी, यानी कि दो सौ पच्चीस बटे अस्सी। अब इसको काट लेते हैं, ठीक है, आठ, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह और ये बचेगा छः, छः और पाँच पैंसठ हो गया, आठ अटे चौंसठ, आठ अटे चौंसठ, ठीक है। और पॉइंट आगे, और एक ये दस, अ, जीरो है तो ये यहाँ आ जाएगा टू पॉइंट एट आएगा समथिंग, टू पॉइंट एट, ठीक है। तो ये आ गया हमारा टू पॉइंट एट, किस में आएगा, मीटर में आएगा, ठीक है। क्यों आएगा मीटर में, क्योंकि ये लंबाई है, यानी कि एक हाइट, हाइट भी क्या होती है, एक लंबाई होती है, इसलिए आ गया मीटर में टू पॉइंट एट मीटर। ये हो गया हमारा मैक्सिमम हाइट। और तीसरी चीज़ हमसे पूछा गया था रेंज बताओ, यानी दूरी कितना तय करेगा। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या था, R is equal to U square sine two theta upon G, ठीक है। तो आप देख रहे हो ना कि अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप डायरेक्ट उसमें वैल्यू पुट कर रहे हो, आपका सेकंड में आंसर आ जा रहा है, सेकंड में। तो ये फ्री के नंबर है यदि आपको फॉर्मूला याद है, और अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो कुछ नहीं हो सकता, इसमें कुछ भी कर लो आपका आंसर नहीं आएगा, ठीक। तो इसमें वैल्यू रखते हैं, यू की जगह पंद्रह रखें, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, और थीटा की जगह तीस रखें, तीस दूनी कितना हो जाएगा साठ, और साइन साठ की वैल्यू कितनी थी रूट थ्री बाई टू। ये वैल्यू मेरे को कैसे याद है, क्योंकि मैंने याद की है, आपको भी याद करनी पड़ेगी, ठीक है। तो साइन साठ, साइन साठ की वैल्यू कितनी बताई मैंने आपको, root three by two, root three by two into दो सौ पच्चीस अपॉन टेन, अपॉन टेन आएगा, ठीक है। अब इस दो को नीचे भेजेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, यानी दो सौ, दो सौ पच्चीस इंटू रूट तीन अपॉन ट्वेंटी ये आएगा, ठीक है। इसको पाँच से काट देते हैं, पाँच चौको बीस, पाँच चौको बीस और पाँच पच्चीस, ठीक है, ओके। तो आपका आंसर या तो ऐसे होगा पैंतालीस रूट थ्री बाई फोर, यही होगा आपका आंसर, मीटर में दे रखा होगा, ठीक है। या फिर रूट थ्री की वैल्यू बोलेगा कि रूट थ्री की वैल्यू लो वन पॉइंट सेवन थ्री, तो वन पॉइंट सेवन थ्री यहाँ पे रखेंगे रूट थ्री की जगह, इसको इंटू करेंगे पैंतालीस से और चार से डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन ज़्यादातर चांस ये है कि आपका इतना ही, इतने में आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये आपके ऑप्शन में मिल जाएगा और इस पर आपको टिप कर देना है, ठीक है। तो ये आ गया, अगर पॉइंट में निकालने के लिए बोलेगा तो ऐसे आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका projectile motion, इस पे हमने क्वेश्चन भी कर लिया। अब एक ये क्वेश्चन है को करना है, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है और, इस, और इसका आंसर आपको पेज पे करना है और उस पेज की फोटो खींच के ग्रुप में डालना है, जो हमारा ग्रुप है sci-co वाला उसमें डालना है आपको, ताकि मैं देखूं और उससे पता चलेगा कि आप लोग कितने सीरियस हो, ठीक है। अगर आप लोग सीरियस रहोगे तभी मुझे पढ़ाने का भी मन करेगा, ठीक है। मैं भी सीरियस होकर पढ़ाऊंगा, वरना ऐसे रहेगा एक दिन वीडियो आएगी, दो दिन वीडियो नहीं आएगी, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसको सॉल्व करें, इसको, इसमें भी तीनों चीज़ पूछी गई, मैं इंग-, मैं English वालों के लिए ट्रांसलेट कर देता हूँ। देखिए, एक तीर हवा में छोड़ा जाता है, ठीक है, इसका उड़ान का समय यानी आपका टाइम ऑफ फ्लाइट दे दिया, ठीक है, उड्डयन काल दे दिया आपका पाँच सेकेंड, ठीक है, और रेंज दे दिया है।
मैक्सिमम हाइट बताना है। प्रक्षेपण वेग के, के ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज घटक यानी कि यू साइन थीटा और u cos theta, u cos theta दोनों बताना है आपको, ठीक है। वेलोसिटी का यू साइन थीटा और यू कॉस थीटा दोनों बताना है। थर्ड चीज बताना है क्षैतिज से उसका प्रक्षेपण यानी थीटा बताना है, एंगल ऑफ प्रोजेक्टाइल ये बताना है। तो तीन चीजें बताना है, तीनों को आपको सॉल्व करके मुझको ग्रुप में सेंड करना है, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।